Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियोस लेके आई हूं। तो देखिए, हमारे द्वारा आगामी 12 दिसंबर को होने वाली लोअर पीसीएस प्री एग्जामिनेशन के लिए रिवीजन क्लासेस चलाई जा रही हैं। आज इस रिवीजन क्लास का पार्ट 5 है। आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आई हूँ, तो आप सभी लोग हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें, ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड 5.7 के यहाँ पे सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। सुबह 10 बजे और शाम 8 बजे यहाँ पे क्विज का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा अदर इंपॉर्टेंट अपडेट्स PDFs यहीं पे शेयर की जाती हैं। लिंक आपको उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में निम्न में से कौन चापेकर बंधुओं का सदस्य है? तो देखिए, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में इनमें से चापेकर बंधुओं का सदस्य है दामोदर हरि, बालकृष्ण हरि, वासुदेव हरि, सभी हैं। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए, चापेकर बंधुओं ने 22 जून 1897 ईस्वी को पुणे में ब्रिटिश अधिकारियों चार्ल्स वॉल्टर रैंड और लेफ्टिनेंट चार्ल्स एगर्टन की हत्या कर दी थी। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में कौन सा पदार्थ हल्दी की गुणवत्ता का कारण है? तो देखिए, इनमें से हल्दी की गुणवत्ता का कारण है करक्यूमिन। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। करक्यूमिन एक सक्रिय तत्व है जिसमें एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लामेटरी पावर होती है। अगला देखिएगा, 26 फरवरी 2019 में भारतीय वायुसेना द्वारा पाकिस्तानी क्षेत्र में आतंकी शिविरों को नष्ट करने के मिशन का कोड नाम क्या था? 26 फरवरी 2019 को भारतीय वायुसेना द्वारा पाकिस्तानी क्षेत्र में आतंकी शिविरों को नष्ट करने के मिशन का कोड था ऑपरेशन बंदर। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। यह एयर स्ट्राइक भारतीय वायुसेना द्वारा पुलवामा हमले का जवाब था। अगला देखिए, पुलवामा आतंकी हमला जो हुआ था उसका जवाब था ये ऑपरेशन बंदर। अगला देखिए, यूको बैंक के संस्थापक कौन थे? यूको बैंक के संस्थापक थे जमुनालाल बजाज। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। यूको बैंक की स्थापना the United Commercial Bank Limited के रूप में 6 जनवरी 1943 ईस्वी को हुई थी। इसका मुख्यालय कोलकाता में स्थित है। अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में कौन सा सुमेलित है? तो देखिए, इसमें से सुमेलित सभी हैं। HDFC bank का मुख्यालय कोलकाता में है, ओरिएंटल बैंक का है लखनऊ में, सिंडिकेट बैंक का है नई दिल्ली में। उपयुक्त सभी, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए HDFC bank संपत्ति के हिसाब से भारत का सबसे बड़ा निजी बैंक है, ये आपको ध्यान में रखना है। गाइज मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट बताए गए हैं यहाँ पे, अगर आपको लगता है कि नोट करने चाहिए तो नोट डाउन कीजिएगा। और वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करें। जो लोग हमारे YouTube channel study with aim पर नए हैं तो उनसे रिक्वेस्ट रहेगा कि हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगला देखिए, सर्वप्रथम जेनेटिकली मॉडिफाइड यानी GM vaccine की घोषणा कब की गई थी? सर्वप्रथम जेनेटिकली मॉडिफाइड वैक्सीन की घोषणा की गई थी वर्ष 1981 ईस्वी में। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए जेनेटिकली आनुवांशिक रूप से संशोधित इस टीके की खोज अमेरिका कृषि विभाग के वैज्ञानिकों ने जानवरों के मुंह की बीमारियों के उपचार के लिए निर्मित किया था। अगला है, बाघ को भारत का राष्ट्रीय पशु किस वर्ष घोषित किया गया? तो बाघ को भारत का राष्ट्रीय पशु घोषित किया गया है वर्ष 1972 ईस्वी में। देखिए बाघ की चपलता, शालीनता, दृढ़ता और अपार शक्ति के कारण इसे राष्ट्रीय पशु का दर्जा दिया गया। बाघ से पहले शेर भारत का राष्ट्रीय पशु था। अगला देखिएगा, नाटो का मुख्यालय स्थित है। नाटो का मुख्यालय स्थित है ब्रुसेल्स में। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन यानी नाटो एक सैन्य गठबंधन है जिसकी स्थापना 4 अप्रैल 1949 को हुई थी। नाटो की जो स्थापना है ये हुई थी 4 अप्रैल 1949 को। नाटो में सदस्य देशों की संख्या 30 है और इसका 30वां सदस्य देश मैसीडोनिया बना, जो 6 फरवरी 2019 को नाटो में शामिल हुआ। तो वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। जो लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो उन सभी से रिक्वेस्ट रहेगा कि हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। अगला देखिए, तंबाकू पर प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन सा था? तंबाकू पर प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला देश है भूटान देश। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। वर्ष 2010 में भूटान की संसद ने तंबाकू नियंत्रण अधिनियम लागू करते हुए तंबाकू की खेती, उत्पादन और बिक्री पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगा दिया था। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटेन वुड्स समझौता किस वर्ष हुआ था? ब्रिटेन वुड्स समझौता हुआ था वर्ष 1944 ईस्वी में। तो देखिए ब्रिटेन वुड्स स्थान अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी में स्थित है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, विश्व तंबाकू निषेध दिवस मनाया जाता है। विश्व तंबाकू निषेध दिवस मनाया जाता है 31 मई को। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने वर्ष 1987 ईस्वी को तंबाकू निषेध दिवस मनाने की घोषणा की थी। 7 अप्रैल 1988 ईस्वी को विश्व स्वास्थ्य संगठन ने अनेक वर्ष प्रत्येक वर्ष तंबाकू निषेध दिवस 31 मई को बनाने की घोषणा की। अगला क्वेश्चन है, विश्व के पहले व्यावसायिक टेलीफोन सेवा को शुरू कब किया गया? विश्व के पहले व्यावसायिक टेलीफोन सेवा को शुरू किया गया वर्ष 1977 ईस्वी को। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। व्यावसायिक टेलीफोन सेवा कनाडा के हैमिल्टन में शुरू की गई थी, ये भी आप ध्यान रखिएगा। अगला देखिए, प्रसिद्ध उपन्यासकार विक्रम सेठ का जन्म किस वर्ष हुआ था? प्रसिद्ध उपन्यासकार हैं विक्रम सेठ, इनका जन्म हुआ वर्ष 1952 ईस्वी में। विक्रम सेठ को वर्ष 2001 में Order of British Empire award से सम्मानित किया जा चुका है और उनकी प्रसिद्ध पुस्तक ए सूटेबल बॉय काफ़ी चर्चा में रही थी। अगला देखिए, कंप्यूटर हार्डवेयर के मुख्य रूप से कितने भाग होते हैं? कंप्यूटर हार्डवेयर के मुख्य रूप से 4 भाग होते हैं। ऑप्शन 20 क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए हार्डवेयर के भागों की बात करें तो सिस्टम यूनिट, इनपुट और आउटपुट, सेकेंडरी स्टोरेज और संचार, ये 4 भाग होते हैं हार्डवेयर के। अगला है, कीबोर्ड और माउस किस प्रकार के डिवाइस है? कीबोर्ड और माउस जो है ये आपके इनपुट डिवाइसेस हैं। इनपुट डिवाइस आंकड़ों एवं प्रोग्रामों को कंप्यूटर द्वारा प्रोसेस किए जाने वाले रूप में परिवर्तित करता है। अगला क्वेश्चन देखिए, संविधान सभा ने अंतिम रूप से संविधान को कब पारित किया? देखिए संविधान सभा ने अंतिम रूप से संविधान को पारित किया 26 नवंबर 1949 को। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। देखिए संविधान सभा की प्रथम बैठक जो है ये 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। कमेंट करके बताइएगा कि 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की प्रथम बैठक कहाँ पे हुई थी। अगला देखिएगा, भारतीय संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? भारतीय संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे doctor Rajendra Prasad. Option A इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। अगला देखिए, भारत का राष्ट्रीय गीत किसके द्वारा लिखा गया? भारत का राष्ट्रीय गीत लिखा गया रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। राष्ट्रगान को सर्वप्रथम 27 दिसंबर 1911 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 27वां कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। अगला देखिएगा, भारतीय संविधान में राष्ट्रीय गीत को कब स्वीकार किया गया? भारतीय संविधान में राष्ट्रीय गीत को स्वीकार किया गया 24 जनवरी 1950 को। ऑप्शन 20 क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए राष्ट्रगान का प्रकाशन सर्वप्रथम 1912 ईस्वी को राष्ट्रगीत होना चाहिए यहाँ पे, राष्ट्रगान हो गया। राष्ट्रगीत का प्रकाशन सर्वप्रथम 1912 ईस्वी में तत्व बोधानी पत्रिका के भारत विधाता शीर्षक से हुआ था। अगला देखिए, भारतीय संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को कब स्वीकार किया? भारतीय संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को स्वीकार किया 22 जुलाई 1947 ईस्वी को। राष्ट्रीय ध्वज की अभिकल्पना जो है ये पिंगली वेंकैया ने की थी। अगला देखिए, लोकहितवादी नाम से कौन प्रसिद्ध है? लोकहितवादी नाम से प्रसिद्ध है गोपाल हरि देशमुख। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए गोपाल हरि देशमुख जो हैं ये महाराष्ट्र में नई शिक्षा और समाज सुधारक के प्रवर्तक थे। अगला क्वेश्चन है, लोक लेखा समिति में कितने सदस्य होते हैं? लोक लेखा समिति में सदस्यों की संख्या होती है 22। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए इस समिति में 15 लोकसभा और 7 राज्यसभा के सदस्य होते हैं। अगला देखिएगा, संसदीय प्रक्रिया में शून्यकाल शब्द का प्रयोग प्रथम बार किस वर्ष किया गया था? संसदीय प्रक्रिया में शून्यकाल शब्द का प्रयोग प्रथम बार किया गया था 1960 ईस्वी में। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए संसद के दोनों सदनों में प्रश्न काल के पश्चात 1 घंटा शून्यकाल के नाम से प्रसिद्ध है। प्रायः शून्यकाल के बिना अनुमति व पूर्व नोटिस के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो देखिए अगला है आपका, प्रथम योजना आयोग का गठन कब किया गया? प्रथम योजना आयोग का गठन किया गया है 15 मार्च 1950 ईस्वी में। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए योजना आयोग जो कि वर्तमान में परिवर्तित करके इसका नाम नीति आयोग कर दिया गया है, इसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है। तो वर्तमान में योजना आयोग के अध्यक्ष हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। तो कमेंट करके बताइएगा कि आपका जो नीति आयोग है इसका नाम बदलकर योजना आयोग कब कर दिया गया। जल्दी से कमेंट कीजिएगा कमेंट सेक्शन में। अगला देखिए, राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब की गई? राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना की गई 6 अगस्त 1952 ईस्वी को। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए वर्ष 1946 ईस्वी में KC Niyogi की अध्यक्षता में गठित परामर्शदात्री नियोजन मंडल का नाम परिवर्तित करके वर्ष 1952 ईस्वी में राष्ट्रीय विकास परिषद कर दिया गया। अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन है आपका, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। देखिए संघ लोक सेवा आयोग का मुख्यालय जो है ये नई दिल्ली में स्थित है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय संविधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया है? तो देखिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 330 के अंतर्गत लोकसभा में अनुसूचित एवं जनजातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो देखिए, अनुच्छेद 332 में अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों के लिए विधानसभाओं में आरक्षण का प्रावधान है। अगला देखिएगा, संविधान के लिए किस अनुच्छेद में वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है? संविधान के लिए अनुच्छेद 280 में वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है। वित्त आयोग के गठन का अधिकार राष्ट्रपति को दिया गया है। इस आयोग में राष्ट्रपति द्वारा एक अध्यक्ष और 4 अन्य सदस्य नियुक्त किए जाते हैं। अगला देखिए, भारत में निर्वाचन आयोग की स्थापना कब की गई? भारत में निर्वाचन आयोग की स्थापना की गई थी 25 जनवरी 1950 को। देखिए, संविधान के भाग 15 अनुच्छेद 324 में निर्वाचन संबंधी उपबंध बनाया गया है। अगला है आपका, प्रथम बार अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना कब की गई? प्रथम बार अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना की गई जून 1990 ईस्वी में। इस परिषद की प्रथम बैठक 10 अक्टूबर 1990 ईस्वी को आयोजित की गई थी। ये भी आप ध्यान रखिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आई हूँ गाइज आप सभी के लिए, तो आप सभी लोग हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपके लोअर पीसीएस प्री एग्जामिनेशन के लिए ये क्वेश्चंस काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, मुख्यमंत्री का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो मुख्यमंत्री का कार्यकाल होता है 5 वर्ष के लिए। यदि विधानसभा का कार्यकाल बढ़ा दिया जाए तो मुख्यमंत्री का कार्यकाल भी स्वतः ही बढ़ जाएगा। अगला देखिए, बम्बई राज्य का विभाजन किस वर्ष हुआ था? बम्बई राज्य का विभाजन हुआ था वर्ष 1960 ईस्वी में। बम्बई राज्य से गुजरात तथा महाराष्ट्र के रूप में 2 नए राज्यों का गठन किया गया। अगला क्वेश्चन है आपका, संसद द्वारा सूचना पाने का अधिकार संबंधी विधेयक कब पारित किया गया? संसद द्वारा सूचना संबंधी विधेयक पारित किया गया आपके जून 2005 में किया गया। देखिए, संसद द्वारा सूचना पाने का अधिकार संबंधी विधेयक जून 2005 में पारित किया गया। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए, इस अधिनियम को 12 अक्टूबर 2005 को संपूर्ण धाराओं के साथ लागू कर दिया गया। सूचना अधिकार के द्वारा राष्ट्र अपने नागरिकों को अपने कार्य और शासन प्रणाली को सार्वजनिक करता है। अगला देखिए, बॉम्बे प्लान के सूत्रधार Bombay plan के सूत्रधार थे आर्देशिर दलाल। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। वर्ष 1944 ईस्वी में बम्बई के 8 उद्योगपतियों द्वारा बॉम्बे प्लान प्रस्तुत किया गया, जिसमें 15 वर्षीय सूत्रबद्ध योजना थी। अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन है आपका, सर्वोदय योजना किस वर्ष प्रकाशित की गई? सर्वोदय योजना प्रकाशित की गई वर्ष 1950 ईस्वी में। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इस योजना का प्रकाशन जयप्रकाश नारायण के द्वारा किया गया था, ये भी आप ध्यान रखें। अगला है, योजना आयोग को कब समाप्त कर दिया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, योजना आयोग को समाप्त कर दिया गया है 15 अगस्त 2014 को। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके स्थान पर 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग का गठन किया गया है। योजना आयोग को हटाकर इसके स्थान पर नीति आयोग नाम दिया गया है इसको। और आपसे कमेंट पूछा था, लेकिन देखिए क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन यही बन गया आपका। और इसके स्थान पर 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग का गठन किया गया है। अगला है आपका, निम्नलिखित में से किसके द्वारा भारत में पूंजी निर्माण संबंधी आंकड़े तैयार किए जाते हैं? तो देखिए, भारत में पूंजी संबंधी आंकड़े तैयार किए जाते हैं CSO के द्वारा। देखिए, CSO का फुल फॉर्म अगर पूछा जाता है तो CSO का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स। इसकी स्थापना वर्ष 2 मई 1951 ईस्वी में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, भाखड़ा नांगल परियोजना ब्यास परियोजना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान शुरू की गई थी? भाखड़ा नांगल परियोजना ब्यास परियोजना आपके प्रथम पंचवर्षीय योजना के दौरान शुरू की गई थी। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। यह परियोजना हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जिले में सतलज नदी पर है। तो किस नदी पर है, किस जिले में है और किस राज्य में है, ये सब आपसे पूछा जा सकता है। अगला देखिएगा, दुर्गापुर भिलाई राउरकेला के इस्पात कारखाने की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान स्थापित की गई? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दुर्गापुर भिलाई राउरकेला के इस्पात कारखाने की स्थापना द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान स्थापित की गई। यह योजना पीसी महालनाबिस मॉडल पर आधारित थी। इसका मुख्य उद्देश्य समाजवादी समाज की स्थापना करना था। वीडियो कैसी लग रही है कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। अगला देखिए, चतुर्थ पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या है? चतुर्थ पंचवर्षीय योजना की अवधि है 1969 से 1974 ईस्वी तक। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य स्थायित्व के साथ विकास तथा आत्मनिर्भर की प्राप्ति थी। इस योजना में समाजवादी समाज की स्थापना को विशेष रूप से लक्षित किया गया। अगला देखिएगा, वाई के अलग समिति का गठन किस वर्ष किया गया? वाई के अलग समिति का गठन किया गया वर्ष 1779 ईस्वी को। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इस समिति ने पहली बार शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों के लिए कैलोरी की अलग अलग मात्राएं निर्धारित की, जो कि क्रमशः देखिए 2100 कैलोरी और 2400 कैलोरी थी। अगला है, इस राज्य में की गई थी? नरेगा की शुरुआत की गई थी भारत के आंध्र प्रदेश राज्य में। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नरेगा की शुरुआत की गई थी 2 फरवरी 2006 को। इसका नाम 2 अक्टूबर 2009 को परिवर्तित कर मनरेगा यानी मनरेगा महात्मा गांधी रोजगार गारंटी योजना कर दिया गया था। अगला क्वेश्चन देखिएगा, प्रधानमंत्री ज्योति बीमा योजना की शुरुआत कब हुई? प्रधानमंत्री ज्योति बीमा योजना की शुरुआत की गई 9 मई 2015 को। देखिए, प्रधानमंत्री ज्योति बीमा योजना स्वाभाविक एवं दुर्घटना मृत्यु दोनों ही संबंध में लागू है। यह योजना 18 से 50 वर्ष की आयु वर्ग से संबंध में लागू है। तो अगला क्वेश्चन देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस। अगला देखिएगा, राजभाषा आयोग का उल्लेख भारतीय संविधान के किस भाग में वर्णित है? राजभाषा आयोग का उल्लेख भारतीय संविधान के भाग 17 में वर्णित है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए, अनुच्छेद 343 से 351 में राजभाषा के प्रावधान यानी प्रोविजंस दिए गए हैं। अगला देखिएगा आपका, 1 रुपये के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? तो 1 रुपये के नोट पर हस्ताक्षर होते हैं वित्त सचिव के। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। 1 रुपये के नोटों के अतिरिक्त अन्य नोटों पर रिजर्व बैंक के गवर्नर के हस्ताक्षर होते हैं। अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन है आपका, जनरल बैंक ऑफ इंडिया किस वर्ष आरंभ किया गया? जनरल बैंक ऑफ इंडिया आरंभ किया गया वर्ष 1786 ईस्वी में। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। यह भारत का पहला व्यापारिक बैंक है, जनरल बैंक ऑफ इंडिया। अगला देखिए, भारत में विधानसभा सदस्यों को शपथ कौन दिलाता है? तो भारत में विधानसभा सदस्यों को शपथ दिलाता है राज्यपाल। विधानसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या 500 से अधिक एवं 60 से कम नहीं होती है। अगला देखिए, एशिया की सबसे अधिक ऊंची झील कहाँ पर स्थित है? एशिया की सबसे ऊंची झील स्थित है तिब्बत में। इस झील का नाम पैगांग है, पैगांग झील है ये। यह समुद्र तल से 4267 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस के किस अधिवेशन में स्वराज शब्द की मांग की गई? तो देखिए, कांग्रेस के 22वें अधिवेशन में स्वराज शब्द की मांग की गई। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। यह अधिवेशन 1906 ईस्वी में कलकत्ता में हुआ था और इसकी अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने की थी। अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन है आपका, एनी बेसेंट ने मद्रास में होम रूल लीग की स्थापना किस वर्ष की? एनी बेसेंट ने मद्रास में होम रूल लीग की स्थापना की वर्ष 1916 ईस्वी में। एनी बेसेंट ने वर्ष 1893 ईस्वी में प्रथम बार भारत आगमन किया था। गाइस, वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। जो लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं सभी से रिक्वेस्ट रहेगा कि हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। देखिए, इतनी मेहनत से आपके लिए यहाँ पे वीडियो लेके आ रहे हैं, थोड़ा सा आप भी अपना सपोर्ट ज़रूर करें, वीडियो को लाइक कीजिएगा। और जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग सब्सक्राइब जरूर कर ले। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। हार्डली रिक्वेस्ट है आप सभी से। अगला देखिएगा, डॉक्टर रास बिहारी घोष ने प्रथम बार कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? तो देखिए, डॉक्टर रास बिहारी घोष ने प्रथम बार कांग्रेस के 23वें अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। यह अधिवेशन सूरत में वर्ष 1907 में हुआ था। इसी अधिवेशन में कांग्रेस पार्टी का उग्रवादी यानी गरम दल एवं उदारवादी यानी नरम दल नामक दो दलों में हो गया था। अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय संविधान में संशोधन प्रक्रिया का उल्लेख किस अनुच्छेद में वर्णित है? भारतीय संविधान में संशोधन प्रक्रिया का जो उल्लेख है ये आपके अनुच्छेद 368 में वर्णित है। ऑप्शन 20 क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए, सर्वप्रथम बार वर्ष 1973 ईस्वी में केशवानंद भारती वाद में संविधान संशोधन प्रक्रिया पर विचार किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, भवानी मंदिर नामक पुस्तिका किसने लिखी थी? भवानी मंदिर नामक पुस्तिका लिखी थी वारिंद्र कुमार घोष ने। ऑप्शन 20 क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए, बंगाल में क्रांतिकारी विचारधारा को वारिंद्र कुमार घोष एवं भूपेंद्र नाथ दत्त ने फैलाया था। वर्ष 1905 ईस्वी में वारिंद्र कुमार घोष के द्वारा भवानी मंदिर नाम की पुस्तक लिखी गई। उन्होंने क्रांतिकारी कार्यों को संगठित करने के लिए केंद्र संबंधित जानकारी दी थी। वर्ष 1906 ईस्वी में इन दोनों ने मिलकर युगांतर नामक समाचार पत्र का प्रकाशन किया। अगला देखिएगा, अनुशीलन समिति का गठन किस वर्ष किया गया? अनुशीलन समिति का गठन किया गया 1907 ईस्वी में। इस समिति का गठन कलकत्ता में किया गया, जिसका प्रमुख उद्देश्य खून के बदले खून था। इसके गठन का मुख्य कारण बंगाल विभाजन था। MN राय के सुझाव पर इसका समिति का नाम अनुशीलन समिति रखा गया। तो यहाँ पे देखिए, एक क्वेश्चन के साथ आपके बहुत सारे क्वेश्चन जो है ये कवर हो जा रहे हैं, तो आपका जो पूरा डाटा है ये क्लियर हो जा रहा होगा। यहाँ पे डिटेल भी आपको बता रही हूँ मैं।
वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, बाल गंगाधर तिलक को भारतीय अशांति का जनक किसके द्वारा कहा गया? तो देखिए बाल गंगाधर तिलक को भारतीय अशांति का जनक कहा गया वैलेंटाइन शिरोल के द्वारा। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए बाल गंगाधर तिलक का जन्म वर्ष 1856 ईस्वी को रत्नागिरी यानी महाराष्ट्र में हुआ था। स्वराज हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, उनका प्रसिद्ध वाक्य था। उन्होंने वर्ष 1893 ईस्वी में गणपति एवं वर्ष 1895 ईस्वी में शिवाजी उत्सव की शुरुआत की थी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, भारत के वर्ष 1946 में अंतरिम शिक्षा मंत्री कौन थे? भारत के वर्ष 1946 ईस्वी में अंतरिम शिक्षा मंत्री थे सी राजगोपालाचारी। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में उसके 11 सहयोगियों के साथ 12 सितंबर 1946 को अंतरिम सरकार का गठन किया गया। अगला देखिए, खुदीराम बोस को फांसी कब दी गई? खुदीराम बोस को फांसी की सजा दी गई 11 अगस्त 1908 ईस्वी में। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए प्रफुल्ल चौकी और खुदीराम बोस ने 30 अप्रैल 1908 को मुजफ्फरपुर यानी बिहार के जज किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयत्न किया। अगला देखिएगा, वर्ष 1911 ईस्वी में भारत के वायसराय कौन थे? वर्ष 1911 ईस्वी में भारत के वायसराय थे लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इस समय ब्रिटेन के सम्राट जॉर्ज पंचम भारत आए और 12 दिसंबर 1911 ईस्वी में दिल्ली में एक भव्य दरबार का आयोजन हुआ था। अगला है, सैडलर आयोग का गठन किस वर्ष हुआ? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए सैडलर आयोग का गठन हुआ वर्ष 1917 ईस्वी में। यह शिक्षा से संबंधित था। यह आयोग सैडलर आयोग जो है ये शिक्षा से संबंधित था। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, चौरा चौरी कांड के समय भारत के वायसराय कौन थे? देखिए चौरा चौरी कांड जब हुआ था उस समय भारत के वायसराय थे लॉर्ड रीडिंग। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए चौरा चौरी कांड जो है ये 5 फरवरी 1922 को हुआ था। इस घटना के बाद महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन जो है ये वापस ले लिया था। अगला है आपका, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का गठन किस वर्ष किया गया? भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का गठन किया गया 1921 ईस्वी में। इस पार्टी के गठनकर्ता MN राय थे, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का गठन किसने किया पूछा जा सकता है। अगला देखिए, भारत में वायुयान निर्माण का प्रथम कारखाना कब खोला गया? भारत में वायुयान निर्माण का प्रथम कारखाना खोला गया वर्ष 1940 ईस्वी में। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। यह कारखाना बंगलुरु में हिंदुस्तान एयरक्राफ्ट कंपनी के नाम से स्थापित किया गया। अगला देखिएगा, अगला है आपका मत्स्य पुराण किस वंश से संबंधित है? मत्स्य पुराण संबंधित है आंध्र सातवाहन वंश से। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए पुराणों में मत्स्य पुराण सबसे प्राचीन एवं प्रमाणिक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला देखिएगा, डॉक्यूमेंट्री को प्रिंट करने हेतु कीबोर्ड से कौन सी कमांड दी जाती है? अगर हमें किसी डॉक्यूमेंट को प्रिंट करना है तो इसके लिए कीबोर्ड से Ctrl+P दबाया जाता है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए Ctrl+C जो है, Ctrl+C चुने गए विषयों को कॉपी करने के लिए होता है, Ctrl+V होता है चयनित शब्दों को बोल्ड करने के लिए और Ctrl+R होता है दस्तावेज में शब्दों को बदलने के लिए। तो ये तीनों चीज़ें आप ध्यान में रखिएगा। अगला देखिए, विटामिन के आविष्कारक कौन हैं? विटामिन के आविष्कारक हैं फंक। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। घुलनशीलता के आधार पर विटामिन दो प्रकार के होते हैं। एक तो होता है जल में घुलनशील विटामिन, जिसमें आपके विटामिन बी और सी आते हैं। देखिए दूसरा होता है वसा या कार्बनिक घोलकों में घुलनशील विटामिन, जिसमें आते हैं आपके विटामिन ए, डी, ई और के। तो ये दोनों तरीके के विटामिन आपको ध्यान में रखने हैं। अगला देखिएगा, कौन सा जल में घुलनशील है, कौन सा कार्बनिक पदार्थों के साथ घुलनशील है, ये आपसे क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछा जा सकता है आयोग के द्वारा। अगला देखिएगा, भारत में ऊनी वस्त्र की पहली मिल कहाँ स्थापित की गई थी? भारत में ऊनी वस्त्र की पहली मिल स्थापित की गई थी कानपुर में। ऑप्शन डी बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए इस मिल को वर्ष 1876 में स्थापित किया गया था, स्थापना वर्ष भी याद रखिएगा। अगला देखिए, मकर रेखा को दो बार काटने वाली नदी कौन सी है? तो देखिए मकर रेखा को दो बार काटने वाली नदी है लिम्पोपो नदी। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। लिम्पोपो नदी जो है ये मकर रेखा को दो बार काटती है और यह नदी दक्षिण अफ्रीका में स्थित है। अगला देखिए, किस वर्ष से पनामा नहर पर पनामा देश का अधिकार हो गया था? देखिए पनामा नहर पर पनामा देश का अधिकार हो गया था वर्ष 2000 से। इस नहर का निर्माण वर्ष 1914 ईस्वी में किया गया था। अगला देखिए, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में न्यूनतम जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में न्यूनतम जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश है लक्षद्वीप। सर्वाधिक जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश है आपका दिल्ली। अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन है, भारत में जलयान निर्माण का प्रथम कारखाना कहाँ पर स्थापित किया गया? भारत में जलयान निर्माण का प्रथम कारखाना स्थापित किया गया है विशाखापट्टनम में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका अधिग्रहण करके हिंदुस्तान शिपयार्ड विशाखापट्टनम नाम दिया गया है। अगला देखिएगा, फलों एवं सब्जियों के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? फलों एवं सब्जियों के उत्पादन में भारत का विश्व में दूसरा स्थान है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। प्रथम स्थान पूछा जाए तो प्रथम स्थान है चीन देश का। अगला देखिएगा, बृहत हिमालय की औसत ऊंचाई कितनी है? बृहत हिमालय की औसत ऊंचाई है 6000 मीटर। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। विश्व की सबसे ऊंची चोटी जो है ये माउंट एवरेस्ट बृहद हिमालय के अंतर्गत आती है। अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन है आपका, भारत का रूर कहलाता है। तो भारत का रूर कहलाता है छोटा नागपुर। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसका कुल क्षेत्रफल 65,000 वर्ग किलोमीटर है। अगला देखिएगा, निम्न में से सोन नदी का उद्गम स्थल है। तो देखिए सोन नदी का उद्गम स्थल है विंध्याचल श्रेणी। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अमरकंटक मैकाल पहाड़ी का सर्वोच्च पर्वत शिखर है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। अमरकंटक जो है ये मैकाल पहाड़ी का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। अगला देखिए, वर्ष 2011 की जनगणना का आदर्श वाक्य क्या था? वर्ष 2011 की जनगणना का आदर्श वाक्य था हमारी जनगणना हमारा भविष्य। तो देखिए ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। भारत में जनगणना की शुरुआत 1872 ईस्वी में लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में हुई थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगला देखिएगा, स्वतंत्र भारत में पहली जनगणना कब करवाई गई? स्वतंत्र भारत में पहली जनगणना करवाई गई थी 1951 ईस्वी में। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए भारत में प्रथम जनगणना आयुक्त थे R.A. Gopal Sui. अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन है, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कौन करता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति करता है राष्ट्रपति। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए संविधान के अनुच्छेद 148 से 151 तक नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति का प्रावधान किया गया है। अगला देखिएगा, परमाणु की खोज किसने की? परमाणु की खोज की थी जॉन डाल्टन ने। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। यह खोज जॉन डाल्टन ने वर्ष 1808 ईस्वी में की थी। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, आईसी चिप का निर्माण किस वर्ष किया गया? आईसी चिप का निर्माण किया गया वर्ष 1958 ईस्वी में। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए यह चिप सिलिकॉन की बनी होती है और इसका निर्माण JS Kilby ने किया था। अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन है, सागा 220 क्या है? सागा 220 है सुपर कंप्यूटर। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। और यह भारत का सर्वाधिक तेज गति से चलने वाला सुपर कंप्यूटर है। इसे केंद्र में स्थित सतीश धवन सुपर कंप्यूटर प्रयोगशाला में स्थापित किया गया था। अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन है आपका, विश्व व्यापार संगठन का प्रथम मंत्री स्तरीय सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया था? विश्व व्यापार संगठन का प्रथम मंत्री स्तरीय सम्मेलन आयोजित किया गया था आपके सिंगापुर में। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। यह बैठक दिसंबर 1996 को आयोजित की गई थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी ध्यान रखिएगा। अगला देखिएगा, यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? यूरोपीय संघ का मुख्यालय स्थित है आपके ब्रुसेल्स में। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसकी स्थापना मस्ट्रिच नीदरलैंड में 1 नवंबर 1993 को की गई थी। अगला देखिएगा, यूरोपीय अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी की स्थापना किस वर्ष की गई? यूरोपीय अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी की स्थापना की गई वर्ष 1975 ईस्वी में। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए इसका मुख्यालय पेरिस यानी फ्रांस में स्थित है। ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़ जाएं, आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। अगला देखिए, निम्न में से किसे कंप्यूटर साइंस का जनक कहा जाता है? तो देखिए कंप्यूटर साइंस का जनक कहा जाता है एलन ट्यूरिंग को। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। चार्ल्स बेबेज कंप्यूटर के जनक माने जाते हैं। स्टीव जॉब्स ने एप्पल तथा बिल गेट्स माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के जनक व संस्थापक हैं। ये आपको ध्यान में रखना है। अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन है आपका, रक्षा तकनीक S-400 किस देश से संबंधित है? रक्षा तकनीक S-400 ये संबंधित है रूस से। देखिए यह तकनीक हवाई हमले रोकने में सहायक होती है। हाल ही में भारत इस तकनीक को खरीदने का प्रयत्न कर रहा है। अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश के खिलाफ विश्व कप क्रिकेट में भारत में 50वीं जीत दर्ज की है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है अफगानिस्तान। यह जीत भारत ने वर्ष 2019 में, यह जीत जो है भारत ने वर्ष 2019 में 19 के क्रिकेट विश्व कप में की थी। अगला देखिएगा, भारत में कितने क्षेत्रीय परिषद हैं? तो भारत में क्षेत्रीय परिषदों की संख्या है 5। देखिए क्षेत्रीय परिषद को वर्ष 1956 ईस्वी में राज्य पुनर्गठन अधिनियम के तहत स्थापित किया गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका। अगला देखिएगा, स्वतंत्रता का अधिकार संविधान के कौन सा अनुच्छेद में वर्णित है? अगर आपको इसकी PDF चाहिए तो आप अपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप से इसकी PDF ले सकते हैं। उसके लिए आपको लिंक टेलीग्राम ग्रुप का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया जाएगा, तो आप वहां से क्लिक करके हमारे इस PDF को ले सकते हैं। तो देखिए स्वतंत्रता का अधिकार संविधान के कौन से अनुच्छेद में वर्णित है? तो स्वतंत्रता का अधिकार जो है ये आपके अनुच्छेद 19 से लेकर 22 में वर्णित है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए मूल संविधान में 7 तरह की स्वतंत्रता का उल्लेख था, लेकिन 44वां संशोधन 1978 के बाद संपत्ति के अधिकार को समाप्त करके अब 6 प्रकार की स्वतंत्रता प्रदत्त है। अगला है आपका, मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है? तो ह्यूमन ब्लड का जो पीएच मान होता है ये होता है आपका 7.4। देखिए मानव शरीर में रक्त की मात्रा शरीर के भार का लगभग 7% होता है। अगला है, रक्त का कितना प्रतिशत भाग प्लाज्मा होता है। रक्त का 60% भाग प्लाज्मा होता है। देखिए प्लाज्मा रक्त का अजीवित तरल भाग होता है। तो देखिए अगला क्वेश्चन है आपका, मानव शरीर में मांसपेशियों की संख्या कितनी है? मानव शरीर में मांसपेशियों की संख्या होती है 639। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। पेशी तंत्र के अंतर्गत पेशियों का अध्ययन किया जाता है। पेशी एक संकुचनशील ऊतक होता है, तो ये एक टिश्यू है, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला देखिए, वयस्क मनुष्य के शरीर में औसतन कितना रक्त होता है? वयस्क मनुष्य का शरीर जो होता है इसमें औसतन 5 से लेकर 6 लीटर रक्त होता है। महिलाओं में पुरुषों की तुलना में 1 से 2 लीटर रक्त कम होता है। अगला देखिएगा, स्तनधारी वर्ग में रक्त का सबसे अधिक तापमान किसका होता है? स्तनधारी वर्ग में रक्त का सबसे अधिक तापमान होता है बकरी का। यह तापमान औसतन 39 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन है आपका, कलकत्ता विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष की गई थी? कलकत्ता विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी 1857 ईस्वी में। कलकत्ता विश्वविद्यालय जो है ये भारत का एकमात्र विश्वविद्यालय है जो संयुक्त राष्ट्र के एकेडमिक इम्पैक्ट प्रोग्राम के तहत आने वाले दुनिया के 10 विश्वविद्यालयों में शामिल है। अगला देखिएगा, दूसरा गोलमेज सम्मेलन कब आयोजित किया गया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दूसरा गोलमेज सम्मेलन आयोजित किया गया था 7 सितंबर 1931 ईस्वी को। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इस सम्मेलन में भारतीय कांग्रेस दल के प्रतिनिधि के रूप में महात्मा गांधी ने भाग लिया था। आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है कि पहला गोलमेज सम्मेलन कब और कहां आयोजित किया गया था। जल्दी से कमेंट कीजिएगा अपना आंसर कमेंट सेक्शन में। अगला देखिए, अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सम्मेलन के अध्यक्ष कौन थे? अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सम्मेलन के अध्यक्ष थे स्वामी सहजानंद। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए अखिल भारतीय किसान सभा का प्रथम सम्मेलन 1936 में लखनऊ में हुआ था। अप्रैल 1936 ईस्वी में लखनऊ में आयोजित किया गया था। अगला देखिएगा, आज़ाद हिंद फौज का सफलतापूर्वक स्थापना का श्रेय किसे दिया जाता है? आज़ाद हिंद फौज का सफलतापूर्वक स्थापना का जो श्रेय है ये रास बिहारी बोस को दिया जाता है। आज़ाद हिंद फौज की स्थापना का विचार सर्वप्रथम कैप्टन मोहन सिंह के मन में आया। आज़ाद हिंद फौज के सर्वोच्च सेनापति सुभाष चंद्र बोस को बनाया गया। अगला देखिए, सर्वप्रथम प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस कहाँ पर मनाया गया? प्रथम प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाया गया कलकत्ता में। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए मुस्लिम लीग ने 16 अगस्त 1946 ईस्वी को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाया था। अगला देखिए, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा किसकी रचना है? तो ये रचना है श्यामलाल गुप्ता पार्षद। क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है स्वतंत्र भारत, पंजाब केसरी उनकी अन्य रचनाएं हैं। अन्य रचनाओं को भी आप ध्यान में रखिएगा, पूछे जा सकते हैं आयोग द्वारा। अगला देखिए, भारतीय पत्रकारिता का अग्रदूत किसे कहा जाता है? भारतीय पत्रकारिता का अग्रदूत कहा जाता है राजा राम मोहन राय को। देखिए, राजा राम मोहन राय ने वर्ष 1821 ईस्वी में बंगाली साप्ताहिक पत्रिका संवाद कौमुदी और वर्ष 1822 ईस्वी में फारसी मिरात उल अखबार प्रारंभ किया था। ओके गाइज, आज की वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़ जाएं, क्योंकि आपके आगामी 12 दिसंबर को लोअर पीसीएस की एग्ज़ाम के लिए स्पेशल रिवीजन क्लासेस डेली चलाई जा रही हैं। देखिए, सुबह आपके 10 बजे आती है ये क्लास, फिर 7 बजे आती है शाम को, और लास्ट में 9 बजे, रात 9 बजे इसकी क्लास आती है। तो आप चाहें तो लोअर पीसीएस प्री एग्जामिनेशन के लिए हमारी इस क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं एक नई इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।